हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बिल्कुल ठीक होंगे और आप सभी का टर्म वन का एग्ज़ाम अच्छा ही गया होगा इकोनॉमिक्स का। तो चलिए टर्म वन हमारा कंप्लीट हो चुका है, अब हम term 2 की अपनी प्रिपरेशन करेंगे। और आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि आपका इकोनॉमिक्स का सिलेबस यानी कि aarthsastra का क्या सिलेबस है आपका। हिंदी में ही बताऊंगी, इंग्लिश में तो cbse पीडीएफ ही देता है और उससे आपको पता चल जाता है। और कितने मार्क्स का आएगा, कौन से चैप्टर से आएगा, कितने मार्क्स का, वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी। ये भी बताऊंगी कि आपको मैक्रो इकोनॉमिक्स पे ज़्यादा फोकस करना है या इंडियन इकोनॉमिक्स पे ज़्यादा फोकस करना है और किस तरीके से हमने सिलेबस को कंप्लीट करना है। देखो, स्टार्टिंग में मैं आप सभी से एक बात कहना चाहती हूँ कि आपका इकोनॉमिक्स का जो सेकंड टर्म का ये सिलेबस है, term 2 का, ये आपका जो सिलेबस है अगर कहा जाए काफ़ी डिफ़िकल्ट सिलेबस आपका इस term 2 में है। यानी कि जितने भी डिफ़िकल्ट चैप्टर्स थे वो सारे के सारे आपके term 2 में, न्यूमेरिकल्स हो गए आपके, बहुत सारे जो न्यूमेरिकल्स हैं मैक्रो इकोनॉमिक्स में, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स, जितने भी चैप्टर हैं आपको न्यूमेरिकल वाले दिखेंगे। यानी कि जो आप मैथमेटिक्स होती है, जो सोल्व करने वाले क्वेश्चन होते हैं वो दिखेंगे, साथ ही साथ लिखना वाले भी होंगे, यानी कि थ्योरी प्लस में न्यूमेरिकल होगा मैक्रो इकोनॉमिक्स में। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स अब की बार बहुत डिफिकल्ट होने वाली है। पहले वाले टर्म 1 में आपने मनी एंड बैंकिंग वगैरह कर लिया था और उससे आपका काम हो गया था, उसमें बस चीज़ें हमें याद करनी थी। अब आपके यहाँ पर लिखने के लिए पेपर आएगा, तो इसलिए cbse ने जितने भी डिफ़िकल्ट टॉपिक्स हैं वो सारे आपके इस term 2 में डाल दिए हैं। और cbse ये ध्यान रखना भूल गई है कि आपके पास केवल 2 या 3 महीने हैं और उसमें आपको सिलेबस कंप्लीट करना है। यहाँ पर मैं आप सभी को डरा नहीं रही हूँ, बस मैं आप सभी को आपकी जो सच्चाई है, जो रियलिटी है, उससे क्या करवाना चाह रही हूँ, अव-, अवगत करवाना चाह रही हूँ, जिससे कि आप अभी से अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें। अगर आप सोचेंगे एक दिन पहले हो जाएगा सब कुछ या फिर जो छुट्टियां मिलेंगी उसमें हो जाएगा, तो बिल्कुल भी नहीं होगा। ये इकोनॉमिक्स है, ठीक है। तो अब चलिए डिस्कस करते हैं अपना ये सिलेबस। देखो, मैक्रो इकोनॉमिक्स, आपकी जो मैक्रो इकोनॉमिक्स है उसमें आपका एक नेशनल इनकम जो टॉपिक है वो आएगा। अब नेशनल इनकम जो है सुनने में बड़ा छोटा दिखाई दे रहा है, पर इसके अंदर बहुत सारे जो चैप्टर्स हैं आपके इंक्लूड कर दिए गए हैं। अगर हम टी आर जैन वाली जो बुक है उसको लेकर चलते हैं और उसके अकॉर्डिंग सिलेबस को डिस्कस करते हैं, क्योंकि उसमें, उस बुक में जो आपके चैप्टर्स लिखे गए हैं बहुत सारे बच्चे वही रेफर करते हैं, तो उसमें जो चैप्टर्स है वो एनसीईआरटी से मैच भी करते हैं कहीं ना कहीं पर, तो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी वो बुक। अगर हो तो अच्छी बात, नहीं है तो स-, जो आपका सपोर्ट मटेरियल वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है और एनसीईआरटी की बुक तो है ही। अब देखो यहाँ पर नेशनल इनकम जो है उसके अंदर आपके 3 टॉपिक बेसिकली इंक्लूड हो रहे हैं। कौन कौन से हैं? और ये नेशनल इनकम जो है आपके 10 नंबर, यानी कि 10 नंबर के जो क्वेश्चन हैं आपके इसमें से आने वाले हैं। अब 10 नंबर के लिए आपको सब कुछ पढ़ना पड़ेगा, कुछ भी चीज़ इसमें से कट नहीं हुई है, तो इस बहकावे में तो बिल्कुल नहीं रहना है कि कुछ चीज़ कट हो चुकी है, नहीं।
और नेशनल इनकम को लेकर कैसे निकाली जाती है, मैंने बहुत अच्छे से जो है आपको पहले ही वीडियो जो मतलब कि आपके जो सीनियर हैं उनके लिए वीडियोस बनाई थी, तो आपके लिए भी हेल्पफुल रहेंगी। मैं सेकंड टर्म की प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, उसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी गई है, इस वीडियो के अभी देखो, और कमेंट बॉक्स में भी दी गई है। तो प्लेलिस्ट में जाओ और पढ़ना स्टार्ट कर दो। अभी से पढ़ाई नहीं स्टार्ट की और ये सोचा कि अब न्यू वीडियोस आएंगी तभी पढ़ाई करना स्टार्ट करेंगे, तो कहीं ना कहीं आप पीछे रह जाएंगे। तो इसलिए अभी से तैयारी करनी शुरू कर दो। और मैक्रो इकोनॉमिक्स पे तो बहुत ध्यान देना है, क्योंकि यहाँ से आपको ज़्यादा नंबर भी मिलेंगे और यहाँ यहीं से आपको क्या है बहुत सारी ऐसी चीज़ें, डिफ़िकल्ट चीज़ें भी आपको देखने को मिलेंगी। अब नेशनल इनकम की बात की जाए तो उसमें आपका समष्टि जो अर्थशास्त्र की कुल मूल जो कुल मूल अवधारणाएं हैं उनके बारे में जो है आपको पढ़ना पड़ेगा इसके अंदर। अब समष्टि अर्थशास्त्र में आपका इस चैप्टर में आपको पढ़ना है कि जो वस्तुएं वो कितने प्रकार की होती है, यानी कि मध्यवर्ती वस्तुएं और आपके जो अंतिम वस्तुएं होती है, डेफिनेशन वगैरह अच्छे से आनी चाहिए और कैसे अंतर किया जा सकता है इन दोनों के बीच में ये पता होना चाहिए। और उसके बाद फिर आपको क्या है पहचानना आना चाहिए कौन सी, यानी कि एक एग्जाम्पल दे देंगे और पूछ लेंगे, जैसे कि कहा गया कि एक जो दुकान है उसके द्वारा जो चावल वो खरीदे जा रहे हैं तो वो कौन सी वस्तु हुई, तो ये पूछ लिया जाएगा। तो इस तरीके से आपको इनके बारे में पहचानना भी आना चाहिए, कौन सी मध्यवर्ती वस्तु कौन सी अंतिम वस्तु है, वो सारी चीज़ें हम क्या अपने चैप्टर में डिस्कस करेंगे। इसमें जो नेक्स्ट जो आपका इंपॉर्टेंट है इसमें इसमें एक होता है उपभोक्ताओं के जो प्रकार है वो पूछे जाते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ इसमें जो आय का जो चक्रीय प्रवाह है वो पूछा जाता है, वो सब कुछ इसमें इंक्लूड हो जाएगा आपका। और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें, बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो होंगे इसमें होंगे, जैसे स्टॉक और प्रवाह में क्या अंतर है, ये चीज़ ही हो गई। निवेश को लेकर पूछा जा सकता है इसमें, वास्तविक प्रवाह और मौद्रिक प्रवाह क्या होता है। अभी आप सभी को बहुत सारे न्यू टर्म्स लग रही होंगी, जब आप हमारे साथ पढ़ेंगे तो आपको बड़े मज़े आएंगे और आपको ऐसा लगेगा इतना मुश्किल टॉपिक क्या इतनी ईजिली जो है कंप्लीट करवाया जा रहा है, तो मज़े आ जाएंगे फिर तो आप सभी को, ठीक है। और ये जो है आप सभी के डिपेंड, यानी कि आप सभी कितना पसंद कर रहे हो कि इकोनॉमिक्स को लेकर वीडियोस बनाई जाएं, वो आपके व्यूज़ और लाइक और कमेंट पर निर्भर करेगा। अब देखो ये सारी चीज़ें मैंने बता दी, इस चैप्टर के अंतर्गत क्या आएगा, यानी कि ये जो है नेशनल इनकम का केवल एक पार्ट है। नेक्स्ट ये देखो इसमें जो है आपका राष्ट्रीय आय तथा संबंधित समुच्चय, यानी कि राष्ट्रीय आय होती क्या है, डेफिनेशन जो है नेशनल इनकम को राष्ट्रीय आय कहा जाता है, डेफिनेशन जो है वो पूछी जाएगी। और इसके साथ साथ इसके अंतर्गत बहुत सारे जो टर्म्स वगैरह हैं, जैसे कि आपने सुना होगा जीडीपी, सकल घरेलू उत्पाद कैसे निकाला जाता है। अब जीडीपी तो हमें पता है क्या होती है डेफिनेशन, पर कैसे निकाला जाता है, उसका फॉर्मूला क्या है, बहुत सारे फॉर्मूले होंगे, उसको निकालने की जो विधि है, यानी कि हर कुछ भी पूछ ले जीएनपी कैसे निकाला जाता है, तो उसको निकालने के लिए मैंने आपको नेशनल इनकम से पहले एक पार्ट में बहुत अच्छे से जो है यानी कि ये बेस होता है, उसके बाद ही आप नेशनल इनकम जो होती है वो निकाल सकते हो। तो जो बेसिक जो चीज़ें हैं वो इस चैप इस वाले चैप्टर के अंतर्गत होगी और ये मैंने करवाया हुआ है, तो उस प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, ठीक है, जो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में दी गई है। अब देखो राष्ट्रीय आय के जो आकलन की जो विधियां हैं, तीन विधियां हैं आपके सिलेबस में और तीन ही होती है, आपको ध्यान रखना है। आगे जाकर अगर इकोनॉमिक्स लोगे तो ये चैप्टर तो आपका आएगा। कौन कौन सी तीन विधियां, उत्पादन विधि हो गई, ठीक है, इसके साथ व्यय विधि हो गई और आय विधि हो गई, तीनों होती है। इनके दोष भी देखेंगे और चीज़ें भी देखनी होगी, कैसे निकाला जाएगा ये भी आना चाहिए हमें, तो ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पर बहुत ज़्यादा। तो एक अगर देखा जाए तो मोस्टली जितनी चीज़ें हैं इसमें इंपॉर्टेंट है पूछी ही जाती है, cbse ऐसे नहीं करती, कभी कुछ पूछ लेती कभी कुछ पूछ लेती, और राष्ट्रीय जो आय निकालने की जो विधि है उसके द्वारा एक क्वेश्चन तो पक्का आता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपका जो नेक्स्ट जो टॉपिक दिया गया मैक्रो इकोनॉमिक्स में वो आपका है ये जो टॉपिक है, ये तीनों के तीनों देखा जाए तो एक ही है, एक ही यूनिट है, पर इसके तीन पार्ट्स है आपके, आपको ध्यान रखना है। और ये आपके ट्वेल्व मार्क्स जो है क्या कर रहे हैं यहाँ पर ट्वेल्व मार्क्स लेकर आ सकते हैं आप अगर इन चैप्टरों में अगर आप परफेक्ट हो गए तो। अब देखो समग्र मांग और इसके जो घटक है उसको लेकर जो है इसके अंतर्गत पूछा जाता है, ठीक। इसके समग्र मांग, मांग क्या होती है, उसके जो जितने भी घटक वगैरह हो गए वो सब कुछ इसके अंतर्गत आ जाएगा। अल्पकालीन संतुलन जो उत्पादन वगैरह उसके अंतर्गत आ जाएगा। और न्यून मांग यानी कि जो अभावी मांग होती है और अधि मांग जो होता है वो क्या होता है, कैसे इन पर क्या कर सकते हैं, नियंत्रण प्राप्त कर सकते हैं। तो ये जो टॉपिक है आपका, इसमें आपने बैंक वाला जो चैप्टर पढ़ा था अपना टर्म वन में, वो थोड़ा सा हेल्पफुल रहेगा यहाँ पर। कैसे रहेगा जब हम चैप्टर करेंगे तभी पता चलेगा। तो अगर देखा जाए टोटल मार्क्स बारह और दस बाईस जो मार्क्स आपके मैक्रो इकोनॉमिक्स से आपको मिल रहे हैं, तो इसलिए बाईस मार्क्स बहुत ज़्यादा होते हैं फोर्टी में से, तो इसलिए आपको मैक्रो इकोनॉमिक्स बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है। इंडियन इकोनॉमिक्स बहुत अगर देखा जाए तो इतनी ज़्यादा मात्रा में नहीं आ रही है जितने मार्क्स यहाँ से कंटेंट हम कर सकते हैं, तो इसलिए फोकस करना पड़ेगा भाई। जिसको नहीं आती है कैलकुलेशन वगैरह तो उसे भी अपनी कैलकुलेशन ठीक करनी पड़ेगी, और केवल कैलकुलेशन का खेल नहीं है यहाँ पर, बाकी सारी चीज़ें भी होती है इसमें, ठीक है। अब अगर हम बाकी चीज़ों को देखें तो देखो इंडियन इकोनॉमी, तो जो इंडियन इकोनॉमी है उसमें से क्या क्या आ रहा है वो आपको पता होना चाहिए। तो देखो जो इंडियन इकोनॉमी है उसमें आपका जो बेरोजगारी वाला जो चैप्टर है वो आपका इसमें से आएगा। इसमें आपको बेरोजगारी यानी कि रोजगार और यहाँ पर क्या है बेरोजगारी, इसमें इसके कारण वगैरह आपको पता होने चाहिए, ठीक है। इसको ख़त्म करने की जो नीति वगैरह है ये पता होनी चाहिए आपको इसके अंतर्गत। और ये किस तरीके से जो मतलब बेरोज़गारी कितना टाइप्स की होती है ये पता होना चाहिए, जो आपने पढ़ा होगा पहले, शहरी बेरोज़गारी, ग्रामीण बेरोज़गारी, ठीक है, खुली बेरोज़गारी, अल्प रोज़गार वगैरह ये आपने पढ़ा होगा। और बेरोज़गारी के क्या क्या कारण होते हैं ये पता होने चाहिए, ठीक है। फिर मैंने आपको बता दिया, और इसके साथ बेरोज़गारी के परिणाम क्या निकल कर आते हैं एक देश के ऊपर, ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। ये इसके अंतर्गत आ गया। तो इसमें आप मार्क्स जो है स्कोर कर सकते हो अपने, क्योंकि इसमें केवल आपको समझना है बस, रटना भी नहीं है, बस आपको यहाँ पर समझना होगा और कुछ पॉइंट्स आपको रटने होंगे बस। तो यहाँ पर समझने वाला खेल है। तो इंडियन इकोनॉमी में आप जो है अगर ये जो तीन यानी कि टोटल यहाँ पर बारह और छः अठारह नंबर जो है इंडियन इकोनॉमी आपके यहाँ से ले रही है, ठीक है। तो अब देखो आधारिक संरचना, आधारिक संरचना जो है आपका चैप्टर है, इसमें आपको आधारिक संरचना क्या होती है ये पता होना चाहिए।
ठीक है, फिर इसके साथ साथ आपको जो आधारिक संरचना तथा विकास है उसके बारे में पता होना चाहिए। जो वाणिज्यिक स्रोत, गैर वाणिज्यिक स्रोत कौन कौन से हैं, ऊर्जा के जो परंपरागत स्रोत और गैर परंपरागत स्रोत कौन कौन से हैं, और इसके साथ साथ जो शक्ति सृजन है वो कहाँ से होती है, क्या क्या चुनौतियाँ मिलती है जो शक्ति सृजन होती है उसको, स्वास्थ्य एक उभरती हुई चुनौती किस प्रकार से है, ये सब कुछ इसके अंदर इंक्लूड है, ठीक है। अब जो देखो अगला आपका टॉपिक है पर्यावरण और धारणीय विकास। तो सस्टेन जो सस्टेनेबल जो डेवलपमेंट है वो आपने बचपन में पढ़ा होगा, तो वही चीज़ इसके अंतर्गत आएगी आपकी। और ये पर्यावरण जो होता है उसमें अवनीति के क्या क्या कारण है, क्यों खराब होता है हमारा पर्यावरण, ठीक है, ये सारे सब कुछ आ जाएगा, पर्यावरण का महत्व आ जाएगा इसके अंतर्गत आपका। फिर जो धारणीय विकास है वो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसकी डेफिनेशन होगी, उसकी विशेषताएँ हो गई उसके अंतर्गत आएंगी, और क्या क्या उपाय किए जा सकते हैं धारणीय विकास के लिए, तो वो सारी चीज़ें आ जाएंगी इसके अंतर्गत आपकी। अब अगला देखो, ये तीनों के तीनों जो थे टॉपिक आपके बारह नंबर यहाँ से ले रही हैं। और अब आगे देखो, ये जो एक टॉपिक है आपका केवल छः नंबर का है, केवल नहीं है, बहुत बड़ी बात है छः नंबर, ठीक है। अब देखो, भारत, पाकिस्तान और चीन का जो विकास है एक तुलनात्मक अध्ययन के तौर पर हमें पढ़ना है, यानी, यानी कि हमारा जो भारत है उसके जो पड़ोसी देश है उनके साथ भारत की तुलना करनी है, केवल भारत की नहीं करनी है, भारत पाकिस्तान की कर ली, पाकिस्तान चीन की कर ली, यानी किस प्रकार से इन तीनों में विकास हो रहा है, अलग अलग क्षेत्रों में विकास देखेंगे हम और तुलना करेंगे इसमें हम अपनी भारत, पाकिस्तान और चीन की, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। तो ये सारे के सारे जो हैं आपको मैंने सिलेबस तो बता ही दिया है। अब बात आती है कि आप क्या करें, यानी कि मैक्रो इकोनॉमिक्स करें या इंडियन इकोनॉमिक्स करें। देखो, जिस बच्चे को अच्छे मार्क्स लेकर आने हैं उसे मैक्रो और इंडियन दोनों करनी पड़ेगी, पर बात यहाँ पर आती है कैसे तैयारी करें। तो मैक्रो इकोनॉमिक्स आपके बाईस नंबर ले रही है और इंडियन इकोनॉमिक्स जो है अठारह नंबर ले रही है, यानी कि ज़्यादा किस में से आएगा, मैक्रो इकोनॉमिक्स में आएगा। तो मैं यहाँ पर आपको ये कहना चाहती हूँ कि ऐसा करो, मैक्रो इकोनॉमिक्स तो आपको लास्ट तक करनी ही पड़ेगी, और इंडियन इकोनॉमी को अगर आप क्या करेंगे, अभी कुछ पढ़ लिया थोड़ा बहुत, ठीक है, मतलब कि आपको इंडियन इकोनॉमी का चैप्टर कंप्लीट कर लो अपने, और फिर क्या होगा, आप थोड़ा जैसे संडे को फ्री हो तो उस दिन रिवाइज कर लो, ऐसा कर सकते हो इंडियन इकोनॉमी में। इंडियन इकोनॉमी मार्क्स जो है स्कोर करवा सकती है आपको, और मैक्रो इकोनॉमिक्स जो है आपके मार्क्स कटवा सकती है। तो ध्यान ज़्यादा फोकस कहाँ पर रखोगे, मैक्रो इकोनॉमिक्स पे रखोगे। और इंडियन इकोनॉमी जो है इतना हार्ड सब्जेक्ट नहीं है, उसे आप इजीली कर सकते हो। तो इसलिए क्योंकि जो मैक्रो इकोनॉमिक्स कर सकता है वो इंडियन इकोनॉमिक्स भी कर सकता है, और इतना मुश्किल नहीं है, मेरे साथ करोगे तो आपके सारी चीज़ें कवर होती जाएंगी, ठीक है। मैं आपको इस तरीके से करवाऊंगी कि थ्योरी वाला पेपर आप बहुत आसानी से कर सकते हो अपना। तो इसलिए आप मेरा साथ दोगे तो मैं आपका साथ दूंगी, क्योंकि आप सब मेरी उम्मीद हैं तो मैं भी आप सभी की उम्मीद हूँ और मैं आप सभी की उम्मीद पर खरी उतरना चाहती हूँ, तो आपको भी मेरा साथ देना पड़ेगा और अपने दोस्तों के पास वीडियोस को शेयर करना पड़ेगा, जिससे क्या होगा, मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं आप सभी के लिए बहुत सारी और वीडियोस ला सकूँगी। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि मैक्रो इकोनॉमिक्स पे पूरा फोकस रखना है अपना, और इंडियन इकोनॉमी को क्या करना है, आपको ज़्यादा हल्के में नहीं लेना है, पर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना होगा इंडियन इकोनॉमी का। केवल यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्लियर करना होता है, पर मैक्रो इकोनॉमिक्स में आपको प्रैक्टिस भी करनी पड़ती है साथ साथ में। बहुत सारी चीज़ें याद करनी पड़ती हैं समझने के साथ साथ, क्योंकि समझने से हम उसकी लैंग्वेज में तो नहीं लिख सकते हैं, अर्थशास्त्र की लैंग्वेज को हम घुमा नहीं सकते हैं। वो चीज़ ज़्यादातर हमारी जो मैक्रो इकोनॉमिक्स होती है उसमें यूज़ होती है, यानी कि वर्ड्स जो होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसलिए अब जो है यहाँ पर यही कहूँगी, मैक्रो इकोनॉमिक्स को आपको डेली ही करना पड़ेगा, मतलब कि अपनी चीज़ मैक्रो इकोनॉमिक्स को एग्जाम तक आप स्किप नहीं कर सकते हो, प्रैक्टिस तो चाहिए उसके लिए। और इंडियन इकोनॉमिक्स का कॉन्सेप्ट क्लियर करके अगर मान लो मैक्रो इकोनॉमिक्स का एक चैप्टर करने में आपको एक वीक भी लग रहा है, अभी अभी की बात कर रही हूँ, एक वीक लग रहा है तो ठीक है, पर इंडियन इकोनॉमी का एक चैप्टर उसके बीच में, उस वीक के बीच में एक चैप्टर कर लो, तो इससे आपकी इंडियन इकोनॉमी भी कंप्लीट होती जाएगी, मैक्रो इकोनॉमिक्स भी कंप्लीट होती जाएगी। तो कैसा लगा ये आइडिया ये भी बताना कमेंट बॉक्स में, और वीडियो कैसी लगी, हेल्पफुल रही या नहीं रही मुझे बताना कमेंट बॉक्स में। सिलेबस बहुत अच्छे से डिस्कस कर लिया हमने, सारी बातें क्लियर हो गई हैं। अब आप सभी के रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगा कि हमें जो है इकोनॉमिक्स की वीडियो कितनी जल्द लेकर आनी है, कितनी जल्द नहीं। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप सभी हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। धन्यवाद और पढ़ाई करते रहिए।